आप सभी लोग देखते हैं कि जो आपके तमाम राज्य हैं ये अपने यहाँ स्टेट पीसीएस करवाते हैं, और जिस तरह से आप लोग सेंट्रल लेवल पर एक यूपीएससी देखते हैं ना सिविल सर्विस, इसी तरह का स्टेट में स्टेट पीसीएस होता है। और आप देखते हैं मध्य प्रदेश में एमपीपीएससी होता है, उत्तर प्रदेश में यूपीपीसीएस कहते हैं जैसे। तो मध्य प्रदेश पीसीएस से एमपीपीएससी से जुड़ी हुई बड़ी अपडेट है। अपडेट ये है कि आप देखिए मध्य प्रदेश आपका ही है और इसे आप लोग हृदय प्रदेश भी कहते हैं बीच में होने के कारण, कि 2019 का जो आपका एमपीपीएससी था ना, और इसमें आपने देखा होगा कि रिजल्ट भी घोषित हुआ हो चुका था और आपका मुख्य परीक्षा भी हो चुकी थी। तो एमपीपीएससी की 2019 की प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम और मुख्य परीक्षा रद्द कर दी गई है। सीधी सी बात आप लोग समझ लीजिए, प्रारंभिक परीक्षा 2019 की रद्द नहीं हुई है, वो जो हो चुकी थी वही रहेगी, बस उसका परिणाम रद्द कर दिया गया है। अब नए तरीके से आप देखिए क्या होगा, उसका रिजल्ट बनेगा, लेकिन जो मुख्य परीक्षा हुई थी वो जरूर रद्द हो चुकी है। अब नए सिरे से आप देखिए कि वो मुख्य परीक्षा भी आपकी होगी, नए रिजल्ट जो बनेगा उसके हिसाब से। जबलपुर हाईकोर्ट ने सरकार और एमपीपीएससी को आदेश दिया कि वो 2019 की प्रारंभिक परीक्षा परिणामों को पुराने नियमों के तहत जारी करे और उसके बाद मुख्य परीक्षा आयोजित की जाएगी। और हाईकोर्ट ने आज 2020 के आरक्षण के संशोधित अधिनियम को भी असंवैधानिक घोषित किया है। और 2019 में आप सभी जानते हैं कि 330 पदों के लिए परीक्षा हुई थी, इसमें एसडीएम, डीएसपी जैसे प्रमुख पद भी शामिल थे। और आरक्षण नियमों में विवाद के बीच कोर्ट ने बड़ा फैसला दिया है। 2019 की प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के रिजल्ट को लेकर विवाद था और आरोप था कि विवादित नियमों के तहत एमपीएससी ने परिणाम जारी किए थे और आरक्षित वर्ग के प्रतिभावान छात्रों को सामान्य श्रेणी में शामिल न करने का नियम बना था। और जबलपुर हाईकोर्ट ने पीसीएस और सरकार को इस फैसले को चुनौती दी गई थी और सरकार 17 फरवरी 2020 को संशोधित नियम लाई थी। और आप सभी जानते हैं कि जब कई लोग इसको लेकर आपने देखा होगा कि कहाँ गए थे, जबलपुर हाईकोर्ट गए हुए थे। तो हाईकोर्ट ने ये क्या किया हुआ है, ये फैसला दिया हुआ है। और आरक्षण की बात करें तो आरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे की धारा चार चार के संशोधित अधिनियम को हाईकोर्ट में चुनौती दी गई और सरकार ने हाईकोर्ट में जवाब देते हुए विवादित नियमों को वापस लेने की बात कही थी। और इसके बावजूद आप देखेंगे 31 दिसंबर 2021 को पीसीएस 2019 मेंस के परिणाम विवादित नियमों के तहत जारी किए गए थे और हाईकोर्ट ने पुराने नियमों के तहत पुनः रिजल्ट जारी करने का आदेश दिया है। क्या दिया है? आदेश दिया है। अब आप लोग कहेंगे क्या होगा, तो आपका प्रारंभिक परीक्षा का नए सिरे से रिजल्ट बनेगा, फिर आप देखिए रिजल्ट घोषित होगा, फिर आपकी मुख्य परीक्षा फिर से होगी। आरक्षण की विवादित अधिनियम की बात करें, संशोधन असंवैधानिक घोषित किया गया। इसमें क्या कहा गया? इसमें कहा गया कि रिजर्वेशन को लेकर कई याचिकाएं अभ्यर्थियों द्वारा दायर की गई थी और इसमें उन्होंने विवादित नियमों के तहत जारी किए गए mppsc 2019 के प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा परिणामों को चुनौती दी थी और सरकार ने आरक्षण अधिनियम में संशोधन करते हुए जनवरी 2020 में एक नया अधिनियम बनाया था और उसके मुताबिक आरक्षित श्रेणी के मेरिटो मेरिटोरियस यानी कि प्रतिभावान छात्र छात्राओं को अनारक्षित श्रेणी की मेरिट सूची में नहीं किया जाना था और याचिकाकर्ताओं ने इस अधिनियम को अवैधानिक घोषित करने और परीक्षा परिणाम निरस्त करने की मांग की हुई थी। तो उन लोगों का एक तरह से बात मान ली गई। विवादित रिजल्ट की बात करें तो आप देखेंगे आरक्षण के बावजूद आरक्षण के बावजूद आरक्षण के विवादित अधिनियम के खिलाफ जबलपुर हाईकोर्ट में दायर याचिकाओं पर सुनवाई चल रही थी और इसमें इसमें दिसंबर 2021 में सरकार ने खुद विवादित अधिनियम को वापस लेने की बात कही थी और उसके इसके 31 दिसंबर 2021 को जारी हुए एमपीपीएससी ने 2019 की मुख्य परीक्षा का परिणाम उन्हीं विवादित नियमों के विवादित नियमों के तहत जारी किया था। उसके बाद आप देखेंगे 60 छात्राओं ने हाईकोर्ट में दस्तक दी थी और मुख्य परीक्षा परिणामों को चुनौती भी दी थी और बीते दिन सभी याचिकाओं पर हाईकोर्ट ने लंबी सुनवाई करते हुए फैसला सुरक्षित रख लिया था और इसे आज जारी कर दिया गया। सरकार और एमपीपीएससी को निर्देश क्या दिया गया इसे भी देख लीजिएगा। और हाईकोर्ट ने सरकार और एमपीपीएससी को निर्देश दिए कि 2019 की प्रारंभिक परीक्षा परिणामों को पुराने नियमों के तहत फिर से जारी करें, उसके बाद मुख्य परीक्षा आयोजित की जाएगी। हाईकोर्ट ने आज 2020 के आरक्षण के संशोधित अधिनियम को भी असंवैधानिक घोषित किया गया है। तो सीधा सा निष्कर्ष ये है कि जो आपका रिजल्ट बन चुका था वो भी निरस्त हो चुका है और जो मुख्य परीक्षा हो चुकी थी वो भी निरस्त हो चुकी है। अब आपका नए सिरे से MPPSC 2019 prelims का रिजल्ट बनेगा, उसके बाद रिजल्ट जारी होगा और आप लोग मुख्य परीक्षा दे पाएंगे। ठीक है, तो सीधा सा आप लोग समझ के रखिए और एमपीपीएससी की तैयारी करते रहिए, रेगुलर करते रहिए, जो भी रहेगा सामने आता रहेगा।